इस बात पर गंगादास हंसता हुआ वहां से चला जाता है। अब धीरे धीरे गंगादास कई गरीबों को झूठी बीमारी बताकर उनसे ज्यादा से ज्यादा पैसे लूटने लगा और वह धीरे धीरे बहुत ज्यादा अमीर बन गया। और यह बात गांव से दूर पहाड़ों के बीच डाकू शेर सिंह तक पहुंच गई और उसने गंगादास को लूटने का प्लान बना लिया। लेकिन किसी ने यह बात गंगादास को बता दी। तभी गंगादास बहुत ज्यादा डर गया और डर के मारे उसने अपना सारा धन जंगल में एक जगह छुपा दिया। जैसे ही गंगादास अपने घर पर पहुंचा, वैसे ही उसके घर पर डाकू शेर सिंह और उसके साथी उसकी पत्नी और उसके बेटे को पकड़े हुए खड़े थे और फिर उन्होंने गंगादास को भी बंदी बना लिया। तभी शेर सिंह ने गंगादास से कहा,
गंगादास, हमें पता चला है कि तू इन गांव वालों को इलाज के नाम पर बहुत लूटा है। अब ऐसा कर कि वह सारा धन तू मुझे दे दे।
कौन सा धन? मेरे पास तो कोई धन नहीं है और मैं तो कई गरीबों से इलाज के पैसे भी नहीं लेता।
यह सुनते ही शेर सिंह को बहुत गुस्सा आ गया और वह गंगादास उसकी पत्नी और बेटे को गांव से दूर पहाड़ी पर लेकर चला गया और फिर उसने उन तीनों के हाथ बंधवा दिए। अब गंगादास बहुत रो रहा था क्योंकि उसकी पत्नी और उसका इकलौता बेटा भी भूखे प्यासे उस डाकू शेर सिंह के बंदी बने हुए थे। अब गंगादास ने डाकू शेर सिंह से कहा,
मेरे बेटे और मेरी पत्नी को कम से कम खाना तो खिला दो।
ठीक है, एक टाइम का खाना तुम्हें मिल जाएगा, मगर पूरे पांच हजार में और एक गिलास पानी की कीमत होगी एक हजार।
यह सुनते ही डाकू शेर सिंह के सभी साथी खूब जोर जोर से हंसने लगे और कहने लगे,
शेर सिंह, तेरा ये तरीका तो हमें बहुत अच्छा लगा इस लालची गंगादास से पैसे निकलवाने के लिए।
शेर सिंह एक टाइम के खाने का पांच हजार और एक गिलास पानी का एक हजार।
शेर सिंह ने गंगादास को खींचकर थप्पड़ मारा और उससे कहा,
गंगादास, तू क्या सोच रहा है कि हमने तेरे लिए यहां ढाबा खोल रखा है? याद कर, तू आज से पहले कितने लोगों से सिर्फ पांच रुपए की दवाई के बदले उनसे ढेर सारा धन लूटा है और कई लोगों की तो तूने जमीन भी छीन ली है। क्या यह सब भूल चुका है? तू तो हमसे भी बड़ा डाकू है। गंगादास, लेकिन हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तू कुछ भी कर, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। हमें तो बस तेरा सारा धन चाहिए और अब मैं तुझे छोड़ रहा हूं। तू जल्दी जा और सारा पैसा लेकर कल दिन तक आ जाना, और तुझे आने में अगर थोड़ी भी देर हुई तो समझ तुझे यहां तेरी पत्नी और तेरे बेटे की लाश ही मिलेगी।
यह सुनते ही गंगादास रोता हुआ जंगल में छुपाया हुआ सारा धन लेने पहुंचा, मगर देखा कि सारा धन वहां से कोई और निकाल कर ले गया था। तभी गंगादास बहुत परेशान हो गया कि अब वह क्या करेगा और वहीं रोने लगा। तभी उसे वहां उसके नौकर का गमछा परा हुआ दिखाई दिया तो वह समझ गया कि शायद उसका वफादार नौकर ही उसका सारा धन निकालकर ले गया।
अब गंगादास खूब पछता रहा था और अब उस गरीब की बात भी याद आ रही थी। उस गरीब की वह बात अब सच हो चुकी थी। तभी गंगादास गांव के बीच में जाकर रोने लगा और उसने गांव वालों को डाकू शेर सिंह के पास उसकी पत्नी और बेटे की सारी बात बता दी। और गंगादास ने गांव वालों को यह भी बताया कि वह किस तरह गांव वालों को इलाज के नाम पर लोगों को झूठी बीमारी बताकर पैसे लुटा था। यह सुनकर गांव वाले बहुत ही ज्यादा चौंक गए, लेकिन फिर भी सभी गांव वालों ने गंगादास के सारी गलती माफ करते हुए उसकी पत्नी और बेटे को उस डाकू से बचाने का फैसला किया और सब ने अपने घर से थोड़ा बहुत धन इकट्ठा करके गंगादास को साथ लेकर उस डाकू शेर सिंह के पास पहुंच गए और उसकी पत्नी और बेटे को छुरा कर ले आए। और फिर सभी गांव वालों को दिल से धन्यवाद कहता हुआ उनसे अपनी सारी गलतियां की माफी मांगता है।
मैं आप सभी का कर्ज एक दिन उतार दूंगा और अब से जिन लोगों के पास इलाज के पैसे नहीं होंगे, उन लोगों का मैं फ्री में इलाज करूंगा।
और फिर बाद में गंगादास ने जिन जिन गरीब लोगों के जमीन के कागज अपने नाम करवाए थे, उन सभी लोगों को उनकी जमीन वापस दे दी।